Welcome to BeatTheStreet. मैं हूं सीए सुदर्शन भंडारी और आज हम बात करने वाले हैं balanced funds के बारे में। इस वीडियो में हम जानेंगे कि balanced funds होते क्या हैं, ठीक है, उन्हें सेलेक्ट कैसे किया जाता है, क्या पैरामीटर्स, क्या इंपॉर्टेंट फैक्टर्स होते हैं जो अपने को देखने चाहिए while analysing the balance funds, and which are the best balance funds to invest, what are their objectives, किस तरह के लोगों को इन्वेस्ट करना चाहिए, क्या रिटर्न एक्सपेक्टेशंस हो सकती है और किस टाइम फ्रेम के लिए आपको यहाँ पे, अ, बेसिकली इसको इन्वेस्ट करना चाहिए। तो everything you need to know about balance funds आपको यहाँ पे जानने को मिलेगा। अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं। मोस्ट इंपॉर्टेंटली balanced fund का एक और दूसरा नाम होता है जिसको बोलते हैं Hybrid funds. इसका मीनिंग क्या होता है basically, uh, you know, uh, Radhika Gupta, uh, the CEO of Edelweiss, very rightly said, not a chocolate cake but a dal chawal. Basically balance funds is the mix of debt and equity, इसलिए इसको एक और नाम दिया गया Hybrid funds. अब यहाँ पे बेसिकली balanced fund का मेन काम क्या होता है, to reduce the volatility and the risk, ठीक है। The most important work of the balance fund is कि उसका वोल-, आपका जो इन्वेस्टमेंट है उसका वोलेटिलिटी और रिस्क को कम करना, साथ ही साथ एक डिसेंट रिटर्न्स अर्न करना जब भी मार्केट गिरे, ठीक है। सो you know basically, अ, इस वीडियो में अपन देखेंगे कि, uh, अभी balanced funds कौन-कौन से अच्छे हैं इसमें। सो, अगर आप देखेंगे the most important thing while selecting a balance fund is their strategy. देखिए balanced fund बेसिकली आपको हमेशा ये ध्यान रखना है कि किस तरह की स्ट्रैटेजी आपका फंड यहाँ पे यूटिलाइज कर रहा है, ठीक है। अभी मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ कि मोमेंटम स्ट्रेटेजीज जो होती है जिसमें अपन स्टॉक्स तब खरीदते हैं जब स्टॉक बढ़ रहा होता है, वो स्ट्रेटेजीज यहाँ पे काम नहीं करती हैं जब भी आप यहाँ पे, अ, you know balanced fund में पैसा लगाते हैं। उसके अलावा अगर अपन देखेंगे तो मिराई एसेट के सीईओ भी यही बोलते हैं कि ये एक ऐसा कैटेगरी है जहाँ पे हर Mutual Fund डिफरेंट है। वाई? Because सबका स्ट्रैटेजी बिल्कुल बिल्कुल different. So if you see यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो सबका जो स्ट्रैटेजी होता है वो बिल्कुल अलग है। फॉर एग्जांपल आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल जो balanced fund है वो प-, प्राइस टू बुक वैल्यूएशन का मॉडल यूज़ करता है। तो जब भी प्राइस टू बुक के हिसाब से अगर वैल्यूएशन, अ, जस्टिफाइड होते हैं तो वो बाय करता है, ठीक है। वहीं पे एडलवाइसेस मोमेंटम फॉलो करता है, ठीक है। एचडीएफसी यहाँ पे interest rates, valuation, asset class outlook यहाँ पे देखता है, बट इसका कोई मॉडल नहीं है as such, it's a based, based on a narrative, ठीक है। वहीं पे डीएसपी यहाँ पे क्या करता है, P and PB valuation use करता है एंड मार्केट ट्रेंड देखता है। कोटक यहाँ पे पी वैल्यूएशन वगैरह देखता है। सो ओवरऑल द स्ट्रैटेजी सबका बिल्कुल बिल्कुल डिफरेंट है। अब आपको पहले ये समझना पड़ेगा कि ये स्ट्रैटेजी लास्ट बुल रन में या बियर, सॉरी, बियर फेज में काम करी है या नहीं करी है, उसका रिटर्न, अ, किस तरीके से रहा है। फॉर एग्जाम्पल अभी अगर अपन देखेंगे तो जो फेज था जब अपना बियर फेज चालू हुआ था या फिर करेक्शन फेज था, तो किस स्ट्रैटेजी ने किस तरीके से परफॉर्म किया। जैसे कि मैंने बोला था कि मोमेंटम मेथड काम नहीं करता है, तो you can see कि यहाँ पे एडलवाइसेस को 10% का नुकसान हुआ है, ठीक है। उसके बाद अगर अपन देखें तो यहाँ पे जो सबसे बेस्ट परफॉर्मिंग रहा है वो है अपना आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल Mutual Fund, ठीक है। So that is the basically strategy का यहाँ पे, अ, ना बहुत ज़्यादा फर्क पड़ता है, तो you have to focus on the strategy, ठीक है। साथ ही में आपको ये भी देखना रहेगा कि कौ-, कौन-कौन से Mutual Funds आपका जो फंड है वो किस तरीके से इक्विटी और डेट का एलोकेशन बेसिकली उसको, अ, मॉडिफाई करता है।
सो बेसिकली अगर अपन इसको समझें कि जो कैटेगरीज होती है, स्ट्रैटेजीज होती है, उसको दो कैटेगरी में यहाँ पे डिवाइड किया गया है। So first category is the counter cyclical. वो क्या करता है, बेसिकली इक्विटी एलोकेशन इंक्रीज करता है ड्यूरिंग द फॉलिंग मार्केट्स, ठीक है। वहीं पे प्रो साइक्लिकल जो होता है वो क्या करता है, इंक्रीज करता है इक्विटी एलोकेशन को during the rising markets. So every strategy is basically different. तो आपको ये देखना है कि बेसिकली आपके फंड में प्रो साइक्लिकल है या फिर काउंटर साइक्लिकल है। What I would suggest is always have a basically counter cyclical strategy. उसके बाद आपको ये देखना है कि उसका वोलेटिलिटी और रिस्क कैसा है, ठीक है। तो आपको हमेशा वो सेलेक्ट करना है जिसका हमेशा lower volatility and lower risk है, ओके। सो यहाँ पे बेसिकली आपका काम आता है स्टैंडर्ड डेविएशन जो होता है, जो कि आपका जिसका सबसे ज़्यादा लोवेस्ट स्टैंडर्ड डेविएशन होगा वो आपका ऑब्जेक्टिव सर्व करेगा, ठीक है। थर्ड क्राइटेरिया आपको ये देखना होता है कि एसेट एलोकेशन कैसे होता है, ठीक है। बट आपको हमेशा एसेट एलोकेशन को लॉन्गर पीरियड में देखना होता है, ठीक है। और उसके अलावा आपको ये भी देखना रहता है कि जो आपका एसेट के अंदर यहाँ पे इक्विटी पोर्टफोलियो है, ठीक है, उसको हेज कितना कर रखा है। फॉर एग्जाम्पल मैं इसको एक्सप्लेन करता हूँ, जैसे कि एक पोर्टफोलियो जिसके अंदर सेवेंटी परसेंट इक्विटी है, ठीक है, बट उसमें सेवेंटी परसेंट इक्विटी में उन्होंने ट्वेंटी परसेंट को हेज कर रखा है, ठीक है। तो अगर आप देखेंगे तो नेट आपका इक्विटी एलोकेशन कितना हो गया, fifty percent. So you always have to look net of hedges, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप देखते हैं कि किसका कितना स्टैंडर्ड डेविएशन है, ठीक है, तो यहाँ पे भी अगर अपन देखेंगे तो जो अपना बैंक ऑफ इंडिया का जो बेसिकली फंड है उसका वन पॉइंट थ्री का स्टैंडर्ड डेविएशन है। वहीं पे अगर अपन बात करें आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल का टू पॉइंट सिक्स है। So basically it goes like this, ठीक है। फिर वहीं पे डीएसपी डायनामिक का अगर अपन देखते हैं असेट एलोकेशन जो स्ट्रेटेजी है उसमें वन पॉइंट थ्री का स्टैंडर्ड डेविएशन है। ऑल्सो अगर अपन देखते हैं कि यहाँ पे फाइव ईयर के रोलिंग रिटर्न्स कैसे हैं, कि मतलब आप कभी भी पाँच साल में इन्वेस्ट करते हो तो आपका क्या रिटर्न बैठता, मोटा मोटी ये आपके रोलिंग रिटर्न से यहाँ पे पता चलता है। So you can just see कि how it has fared. उसके बाद अगर अपन देखें तो एसेट और इक्विटी में बेसिकली जो मेरे को लगता है बेस्ट होता है, एलोकेशन, वो होता है सेवेंटी थर्टी का। तो seventy percent should be in equity and thirty percent into the debt. उसके अलावा आपको ये भी देखना है कि इक्विटी के अंदर लार्ज कैप ज़्यादा है या मिड कैप ज़्यादा है। जनरली जब आप balanced fund में पैसा लगाते हैं तो आपका लार्ज कैप पोर्शन ज़्यादा होना चाहिए, because you know large cap funds हमेशा आपको बेटर बेटर रिस्क प्रोफाइल देते हैं, ठीक है, because यहाँ पे उसमें डाउन साइड रिस्क हमेशा कम रहता है, ठीक है। So that is an important, uh, basically metric. उसके बाद आपको यहाँ पे वाई टी एम भी देखना होता है, डेट पोजिशनिंग आपका कैसा है, modified duration of the fund क्या है। So that are all the factors you have to consider. उसके बाद आप है ना रिस्कोमीटर भी देखा कीजिए। रिस्कोमीटर बेसिकली क्या होता है, सेबी डिफाइंड एक स्केल है और बेसिकली एम एफ डिफाइंड एक स्केल है, जहाँ पे हर Mutual Fund खुद को रेट करता है बेस्ड ऑन द रिस्क. तो very high is the basically आपका यहाँ पे बहुत ज़्यादा डाउन साइड हो सकता है, ठीक है। Moderately high is the best one, because बाकी जो अगर अपन कंपेयर करते हैं तो moderately high is the decent one, ठीक है। अगर आप डेट फंड्स में जाते हैं तो उसमें जो रिस्क होता है रिस्कोमीटर के हिसाब से वहाँ पे लोअर रिस्क वगैरह भी होता है। सो मॉडरेटली हाई के अंदर अगर अपन देखते हैं तो तीन कैटेगरी, तीन Mutual Funds यहाँ पे आते हैं, आईसीआईसीआई का आता है, एसबीआई का आता है एंड डीएसपी का आता है। So this has been the, uh, important metric you should know.
उसके बाद अगर अपन देखें तो किसका फंड परफॉर्मेंस किस तरीके से काम किया है, तो अगर आप देखोगे ना, एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये जो स्लाइड है हर तरह के मार्केट में किस फंड ने कैसा परफॉर्म किया है वो आपको ये बताता है। तो फॉलिंग मार्केट्स कौन से हो गए, जब आपका कोविड के टाइम पे जब फॉल हुआ था तो किस मार्केट ने किस तरीके से परफॉर्म किया था, तो उसमें अगर आप देखोगे तो सुंदरम Mutual Fund जो था उसको 12% का नुकसान हुआ। वहीं पे अगर अपन देखें कैटेगरी एवरेज 21% था, जहाँ पे एक्सिस balanced fund 15% गिर गया था, ठीक है। तो वहीं पे अगर आप देखेंगे बैंक ऑफ इंडिया यहाँ पे 13% गिरा था। सिमिलरली अगर आप देखते हैं साइडवेज मार्केट, साइडवेज मार्केट कौन से हो गए, अभी जो रिसेंट वाला मार्केट था, इसमें अगर आप देखोगे तो balanced fund जो बैंक ऑफ इंडिया का है उसने पॉजिटिव रिटर्न दिए और आईसीआईसीआई ने सेकंड बेस्ट रिटर्न्स दिए। वहीं पे अगर आप पोर्टफोलियो एवरेज देखेंगे तो आपका निफ्टी 16% से गिरा था, बट आपका ये जो कैटेगरी था ये केवल 8% से गिरा। वहीं पे उसके जो बेस्ट परफॉर्मिंग Mutual Funds थे उस वो उसने 3.2% का ही फॉल देखा। फिर राइजिंग मार्केट्स कौन से हो गए, राइजिंग मार्केट्स यानी मार्च 20 से अक्टूबर 21। तो यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि कभी भी आपको पैसा राइजिंग मार्केट्स के बिगनिंग में नहीं लगाना है। बेसिकली जब भी आपके मार्केट का वैल्यूएशन बहुत कम हो या फिर जब मार्केट बहुत ज़्यादा गिर चुका हो तब पैसा नहीं लगाना है। क्यों? अगर आप मान लीजिए मार्च 20 में balanced fund में पैसा लगाते तो आपका कैटेगरी एवरेज बनता है 37% का, वहीं पे निफ्टी 50 ने जस्ट टू एक्स रिटर्न बनाया by 77% return. So you have to understand कि आपको किस समय लगाना है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है। उसके बाद वापस अगर अपन देखते हैं जो रिसेंट अपना मार्केट करेक्शन खत्म होने के बाद भी अगर आप देखोगे तो यहाँ पे भी सेम सेम सिमिलर चीज़ हो रही है, जहाँ पे मैंने कैटेगरी ने अपना एवरेज दिया है वो 10% का दिया है और निफ्टी 50 ने जो एवरेज दिया है वो 18% का दिया है, ठीक है। So you can understand how the things are going. So the best way to invest in balance fund, best time to invest in balance fund is when the market valuations are very very high, ठीक है। जब मार्केट में सबसे ज़्यादा यूफोरिया हो, जब मार्केट की वैल्यूएशंस एकदम पीक पे चली जाए, तब आपको balanced fund में लगाना चाहिए। जब आपको लगने लग जाए कि आपके पोर्टफोलियो में बहुत ज़्यादा इक्विटी हो गए, ऐसे बहुत सारे स्टॉक्स हो गए हैं जिसका वैल्यूएशन एकदम से बढ़ गया है। फॉर एग्जाम्पल अगर मान लीजिए आपके पोर्टफोलियो के अंदर अडानी ग्रुप के स्टॉक्स है, तो you can consider balance fund as a good hedge against the market. फिर उसके बाद यहाँ पे एक और चीज़ हमने एक और क्राइटेरिया पे इनको देखा है, एवरेज रोलिंग रिटर्न्स इनके कितने रहे हैं 1 ईयर, 3 ईयर एंड 5 ईयर्स में। So you can just understand कि किसका कितना रिटर्न रहा है। सो अगर आप देखोगे ऑब्वियसली यहाँ पे निफ्टी 50 जितने आपको रिटर्न्स कभी नहीं मिलेंगे एक साल के अंदर जब आपका बुल रन था, ठीक है। तो यहाँ पे बेस्ट कैटेगरी ने H D F C balance fund है, उसने करीबन जो रिटर्न बनाया वो क्लोज टू 14% के आसपास बनाया, ठीक है। वहीं पे अगर अपन देखें 5 साल का पीरियड जहाँ पे अपन ने एक पूरा साइकिल भी देखा है, 2 बुल रन देखे हैं, एक बियर फेज देखा है लगभग लगभग। सो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे एक ठीक ठाक रिटर्न्स यहाँ पे मैच करवा दिए गए, 10 से 10.5% के रिटर्न है और ओवरऑल निफ्टी 50 का जो रिटर्न है वो करीबन 14.5% के आसपास आता है सी ए जी आर पे। तो it's a decent bat, ठीक है। वहीं पे 3 साल के लिए अगर आप देखते हैं तो भी आपका परफॉर्मेंस लगभग लगभग काइंड ऑफ सिमिलर है। सो, अभी आपको ये तो बिल्कुल पता पड़ गया है कि आपको balanced fund में जब भी पैसा लगाना है तो बेसिकली लॉन्गर पीरियड के लिए लगाना है। एक साल के लिए अगर आप सोच रहे हैं कि balanced fund में लगाऊं तो बिल्कुल गलत है, ठीक है। अब ये किन किन लोगों के लिए सूटेबल होता है, जिनको लोअर रिस्क चाहिए, जिनको इक्विटी भी चाहिए और डेट भी चाहिए, जिसको अपने पोर्टफोलियो का बेसिकली इक्विटी पोर्शन यहाँ पे रिड्यूस करना है तो वो यहाँ पे लगा, लगा सकता है।
कब लगाना चाहिए? जैसे कि जब मार्केट पीक्स में हो, फॉर एग्जांपल अक्टूबर 21, बट अभी लगाना चाहिए क्या? दो इवन मार्केट अभी अठारह हज़ार पे आ गया है, क्या अभी लगाना सही रहेगा क्या? अगर आप देखोगे तो मार्केट के वैल्यूएशन बहुत कम है and just market has just recovered from the correction phase. तो यहाँ पे एक नेक्स्ट बुल रन तो डेफिनेटली स्टार्ट होने वाला है। Next cycle of correction phase से पहले यहाँ पे नेक्स्ट साइकिल ऑफ यहाँ पे राइजिंग फेज देखने को मिलेगा, ठीक है। जब भी आप यहाँ पे देखोगे तो, अ, prolong stress in the equity, अभी prolong stress in the equity क्या होता है? कुछ ऐसे इवेंट्स हो जाए, फॉर एग्जाम्पल 2008 की मंदी जिस कारण से आई थी, हर्षद मेहता स्कैम हुआ था, प्रोलॉन्ग स्ट्रेस इन इक्विटी हो जाए, बहुत सारी कंपनियां डिफॉल्ट कर रही है, जैसे एनबीएफसी क्राइसिस आया था, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पे एक और जो चीज़ है आपको क्या करना है, ध्यान में रखना है, वो है आपको सूटेबल, अ, जो बेसिकली, अ, ये होता है क्राइटेरिया इनको सेलेक्ट करने का, हमेशा इसमें एनएफओ ज़रूर अवॉइड कीजिए, क्योंकि एनएफओ जो आते हैं इस कैटेगरी के अंदर उनका कोई हिस्टोरिकल परफॉर्मेंस नहीं होता है एंड यहाँ पे आपको कभी नहीं पता चलेगा कि वो किस तरीके से परफॉर्म करेंगे हर मार्केट फेज के अंदर, ठीक है। तो दिस तरीके की यहाँ पे जो बेसिकली यहाँ पे, अ, आपको हमेशा चीज़ें ध्यान रखनी है। Then also यहाँ पे आपको कुछ मिसकंसेप्शंस हैं जो आपको अवॉइड करने चाहिए, या फिर जो मार्केट में जिस तरीके से बेचा जाता है, it is one of the biggest mis selling product, ठीक है। इसको हमेशा ऐसे बेचा जाता है कि आपका पोर्टफोलियो एलोकेशन सुधार देगा, बट जबकि किसी भी फंड का एलोकेशन स्ट्रैटेजी आपका पर्सनल एलोकेशन स्ट्रैटेजी नहीं हो सकता। And it's not for a wealth creation, it's for a wealth protection, ठीक है। उसके बाद अगर अपन देखें तो ये कभी भी शॉर्ट टर्म के लिए नहीं है। और यहाँ पे अगर अपन देखें जो ba-, अ, बैलेंस फंड्स है जिसका हाई रिटर्न आता है वो कभी भी अच्छा नहीं कहलाएगा। एक साल के अंदर बैलेंस फंड ने अगर आपको अच्छा रिटर्न दिया है तो does not means it's a good fund, because आपके बैलेंस फंड वो लेना है जिसने डिसेंट रिटर्न दिया है, ना कि हाईएस्ट रिटर्न दिया है, क्योंकि जो हाईएस्ट रिटर्न दे रहा होगा जब मार्केट गिरेगा तो वो भी सबसे ज़्यादा गिरेगा। So these are the all the parameters you have to consider. Based on the parameters we analyzed and what we think is ICICI Prudential Balanced Fund is the best fund, ठीक है। बेसिकली इसमें एक तो पैसा भी ज़्यादा लगा हुआ है, इसका AUM भी अराउंड करीबन, अ, थर्टी फोर्टी थाउजेंड करोड़ के आसपास है, if I am not wrong. So it's a basically good fund. अगर आप देखोगे तो इसमें जो इसके, अ, ओवरऑल रिटर्न्स रहे हैं वो भी काफ़ी ठीक ठाक रहे, 10-11% के एवरेज रिटर्न्स रहते हैं। So it's a good fund to invest, you know. So that's all about, uh, the balance fund. Just to conclude कि आपने वो क्या-क्या चीज़ें देखनी है। The most important fact is the strategy, ठीक है, स्ट्रैटेजी देखना है। उसके बाद अपने को देखना है कि वो उसका पास्ट परफॉर्मेंस क्या है और वो फंड एक तो पुराना होना चाहिए। सिमिलरली आपको फंड मैनेजर को भी देखना है कि फंड मैनेजर किस तरीके से काम कर रहा है, अलग-अलग मार्केट फेज में उसने कैसे परफॉर्म किया है वो भी आपको देखना है, ठीक है, कि यहाँ पे किस फेज में उस फंड ने कैसा परफॉर्म किया है वो भी आपको देखना है, उसका इक्विटी एलोकेशन कितना है, वो किस तरह के डेट फंड्स में लगाता है वो भी देखना है। So these are the sum of the important criterias you have to see, ठीक है। कभी भी आप इसको छोटे उसके लिए ना लगाएं, छोटे पीरियड के लिए ना लगाएं, शॉर्ट टर्म के लिए ना लगाएं। Don't consider it for a wealth creation. अच्छा, ये जनरली 20 टू 30 ईयर्स वाली जो एज होती है उनके लिए नहीं है, ये मोर देन 30 ईयर्स वाले लोगों के लिए, because At at the age of twenty twenty five years you are more having a aggressive risk appetite, ठीक है, आप ज़्यादा रिस्क ले सकते हैं because you have a longer life and you are earning also, so you are you are in the growing phase of your income. तो अभी के पीरियड में जैसे जो 20 से 30 साल वाले लोग हैं, यंगर जनरेशन है, उनको अभी ये इसको अवॉइड करना चाहिए। जो 40 प्लस या 50 प्लस वाली एज में जा चुके हैं, नियर टू देयर रिटायरमेंट है, and don't want to take the risk, because जब आप 50 साल की उम्र में होते हैं, you do you can not take the risky bets. अगर आपने अभी रिस्की बेट लिए एंड इफ यू फेल, ठीक है, if the stocks fail then your whole retirement plan will go for the toss. But वहीं पे अगर मान लीजिए आज 25 साल की आपकी उम्र है, आप यहाँ पे रिस्क ज़्यादा ले सकते हैं क्योंकि आपकी ग्रोइंग अर्निंग इनकम है, आपको बाद में भी रेगुलर इनकम मिलती रहेगी, 30-35 साल तक आप उस लॉस को रिकवर भी कर पाएंगे। बट 50 साल की उम्र में आपको 5-10 साल लग जाएंगे और आपको उस टाइम भी बेसिकली इतनी टेंशन और इतना काम करना पड़ेगा to compensate your losses. So it's always good for the older people rather than the newer generation. So that's all on the balance fund. Hope you like this video, ठीक है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ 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 चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर दबाएं। आप हमें Twitter पे भी फॉलो कर सकते हैं इसी तरह के क्विक इंसाइट्स और थ्रेड्स के लिए। Thank you so much and please well please subscribe to our channel.